Hello everyone, my name is Ranjana Gupta. तो TALLY के आज के लेक्चर में हम DAYBOOK के बारे में डिस्कस करेंगे। तो गेटवे ऑफ TALLY से सबसे पहले DAYBOOK को ओपन कर लेंगे। DAYBOOK में हमें हमारी रोज़ की जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वो शो होती हैं। आपको जिस भी डेट की ट्रांजैक्शन चेक करनी है वो आप F2 की प्रेस करके वहाँ से डेट चूज़ करके देख सकते हो। अगर आप किसी पर्टिकुलर पीरियड की ट्रांजैक्शंस देखना चाहते हो, जैसे कि एक मंथ, दो मंथ्स या फिर पूरे साल की ट्रांजैक्शंस देखना चाहते हो, तो, तो ऑल्ट F2 की प्रेस करके हम यहाँ से वो पीरियड चूज़ कर लेंगे। जिस डेट से आपको वो ट्रांजैक्शन देखनी है वो डेट आ जाएगी। टू जिस डेट तक आप ट्रांजैक्शन देखना चाहते हो यहाँ पर वो डेट आ जाएगी। एंटर प्रेस करके हमारे पास सारी ट्रांजैक्शंस शो हो जाएंगी। आपके पास DAYBOOK में जो भी ट्रांजैक्शंस आ रही हैं वो सारे वाउचर्स रिलेटेड ट्रांजैक्शंस शो हो रही है। लेकिन अगर आप किसी पर्टिकुलर वाउचर की ही ट्रांजैक्शंस देखना चाहते हो, जैसे कि, अ, सिर्फ पेमेंट वाउचर की ट्रांजैक्शंस देखनी है या फिर सिर्फ सेल्स वाउचर की ट्रांजैक्शंस देखनी है, तो F4 की प्रेस करके हम यहाँ से वाउचर टाइप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं सेल्स वाउचर सिलेक्ट कर रही हूँ तो मुझे अभी यहाँ पर सिर्फ सेल्स की ट्रांजैक्शंस ही शो होंगी। नेक्स्ट, अब हम कुछ Shortcut Keys डिस्कस करेंगे। DAYBOOK में नीचे आपके पास कुछ Shortcut की के ऑप्शंस आ रहे हैं। अगर आपके पास TALLY Prime का पुराना रिलीज वर्जन है तो उसमें आपको ये Shortcut Keys नहीं शो होंगी, लेकिन नए वर्जन में सारी Shortcut Keys आपको DAYBOOK के नीचे शो हो जाएंगी। तो वन बाय वन हम सारी कीज़ को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले है एंटर की। अगर आप कोई भी ट्रांजैक्शन सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करते हो तो वो ट्रांजैक्शन ओपन हो जाएगी। अगर आपको कोई भी चेंजेस करने हैं तो वो चेंजेस आप यहाँ पर करके ट्रांजैक्शन सेव कर दोगे तो आपकी ट्रांजैक्शन ऑल्टर हो जाएगी। ऑल्टर कैसे करनी है ट्रांजैक्शन, ये हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। नेक्स्ट है कि अगर आपको कोई ट्रांजैक्शन डिलीट करनी है तो वो कैसे करेंगे। जो भी ट्रांजैक्शन डिलीट करनी है उस ट्रांजैक्शन को सिलेक्ट करके ऑल्ट प्लस डी की प्रेस करके ट्रांजैक्शन डिलीट हो जाएगी। अगर आप मल्टीपल ट्रांजैक्शंस डिलीट करना चाहते हो, जैसे कि चार पांच ट्रांजैक्शंस एक साथ डिलीट करना चाहते हो, तो उसके लिए क्या करेंगे, जो भी ट्रांजैक्शंस आपको डिलीट करनी है स्पेस बार प्रेस करके वो सारी ट्रांजैक्शंस हम सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर तीन ट्रांजैक्शन सिलेक्ट की हैं। अब ऑल्ट प्लस डी की प्रेस करेंगे फिर से तो डिलीट सिलेक्टेड की ऑप्शन आएगी। येस प्रेस करके हमारी जो भी हमने ट्रांजैक्शंस सिलेक्ट की थी वो सारी ट्रांजैक्शंस डिलीट हो जाएंगी।
तो तीन कीज हमने किए हैं अभी। एंटर, एंटर से ट्रांजैक्शन ओपन हो जाएगी, ऑल्ट प्लस डी प्रेस करने से डिलीट हो जाएगी, स्पेस बार प्रेस करने से सिलेक्ट हो जाएगी ट्रांजैक्शन। अगर आप DAYBOOK में जो भी ट्रांजैक्शंस आ रही हैं सारी की सारी ट्रांजैक्शंस सिलेक्ट करना चाहते हो तो कंट्रोल प्लस स्पेस बार की प्रेस करके हमारी सारी की सारी ट्रांजैक्शंस सिलेक्ट हो जाएंगी। अनसिलेक्ट करने के लिए फिर से कंट्रोल प्लस स्पेस बार की प्रेस करेंगे तो ट्रांजैक्शंस अनसिलेक्ट हो जाएंगी। जब हम कोई भी ट्रांजैक्शन डिलीट कर देते हैं DAYBOOK में से तो जो वाउचर नंबर्स होते हैं वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाते हैं। जैसे कि मैंने एट नंबर वाउचर डिलीट कर दिया तो ऑटोमेटिकली मेरे वाउचर्स की नंबरिंग चेंज हो गई और अभी भी मुझे यहाँ पर एट वाउचर नंबर शो हो रहा है। पर मान लीजिए कि आप एंट्री तो डिलीट करना चाहते हो लेकिन ये जो वाउचर नंबर्स आ रहे हैं वो चेंज नहीं करना चाहते, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ऑल्ट प्लस एक्स की प्रेस करके वाउचर को कैंसिल कर देंगे। वाउचर कैंसिल करने से क्या होगा, जो भी ट्रांजैक्शन हमने उस वाउचर में रिकॉर्ड की होगी उस ट्रांजैक्शन का इफेक्ट हमारे बुक से ज़ीरो हो जाएगा, लेकिन उस वाउचर नंबर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो voucher number as it is ही हमारी बुक्स में शो होगा। तो अगर आप अपनी वाउचर्स का सीरीज़ नहीं चेंज करना चाहते तो डिलीट करने की बजाय कैंसिल वाउचर की ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास की है कंट्रोल प्लस आर की रिमूव लाइन। मान लीजिए कि आप DAYBOOKS में से ट्रांजैक्शन चेक कर रहे हो, जो भी ट्रांजैक्शंस आपकी मैच हो रही हैं वो ट्रांजैक्शंस आप कुछ टाइम के लिए हाइड करना चाहते हो, तो हाइड करने के लिए एंट्री सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस आर की प्रेस करेंगे तो वो ट्रांजैक्शन वहाँ से रिमूव हो जाएगी, हाइड हो जाएगी उस पर्टिकुलर टाइम के लिए। अगर आपको वो ट्रांजैक्शन वापस चाहिए DAYBOOK में तो कंट्रोल प्लस यू प्रेस करेंगे तो वो ट्रांजैक्शन वापस रिस्टोर हो जाएगी। नेक्स्ट ऑप्शन वाउचर इंसर्ट करने की है। अगर आप ऑलरेडी जो ट्रांजैक्शंस DAYBOOK में शो हो रही हैं उनके बीच में कोई नया वाउचर इंसर्ट करना चाहते हो तो उसके लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। First is alt plus A add voucher and second is alt plus I insert voucher. अगर आप किसी ट्रांजैक्शन के नीचे कोई नई ट्रांजैक्शन ऐड करना चाहते हो तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे alt plus A add voucher की ऑप्शन। अगर आप किसी ट्रांजैक्शन के ऊपर नई ट्रांजैक्शन इंसर्ट करना चाहते हो तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे alt plus I insert voucher की ऑप्शन। नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है डुप्लीकेट वाउचर की। जैसे कि हम देखते हैं कि हमारे बिजनेस में डेली बहुत सारी ट्रांजैक्शंस होती हैं जो बार-बार रिपीट होती हैं, तो वो सारी ट्रांजैक्शंस आपको हर बार नई क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। जो पहले ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड की हुई है उसी की हम एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट कर सकते हैं। तो उस एंट्री को सिलेक्ट करके ऑल्ट प्लस टू की प्रेस करके हम डुप्लीकेट वाउचर क्रिएट कर सकते हैं। अगर same to same as it is he transaction आपको रिकॉर्ड करनी है तो एज इट इज़ ही आप सेव कर दीजिए। अगर उसमें कोई चेंजेस करने हैं तो वो चेंजेस करके आप सेव कर सकते हैं, तो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हो जाएगी। लास्ट हमारे पास ऑप्शन है क्विट की। कंट्रोल प्लस क्यू प्रेस करके क्विट करेंगे तो हम DAYBOOK से बाहर आ जाएंगे। होप आप सभी को DAYBOOK और सारी Shortcut Keys समझ आई होंगी। ये सारी Shortcut Keys जो हमने अभी DAYBOOK में डिस्कस की हैं वो DAYBOOK में भी आपको काम आएंगी। अगर आप कोई पर्टिकुलर लेजर ओपन करके उसमें से ट्रांजैक्शंस देख रहे हो तो वहाँ पर भी आप सेम Shortcut Keys यूज़ कर सकते हो। Thank you so much and stay tuned for next video.